नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल सक्सेस गुरु मंत्रा में आपका स्वागत है दोस्तों प्रश्ण उत्र शंकला में आज जो हमारे पत्र पत्र का हैं उनसे संबंदित कुछ प्रश्णों की बात करेंगे सबसे पहला प्रश्ण हिंदी का पहला समाचार पत्र कब कहां प्रक्षे प्रकासित हुआ तो दोस्तों इसका उत्तर है उदन्द मार्तन जो प्रकासित हुआ था 1826 में कलकत्ता से हमारा अगला प्रश्ण उदन्द मार्तन्द साप्ताहिक पत्र के संपादक और मुद्रक कौन थे उदन्द मार्तन्द साप्ताहिक समाचार पत्र के संपादक और मुद्रक कौन थे इसका उत्तर है बाबु जुगल के सोर सुक्ल कानपूर के निवासी थे ये अगला प्रश्न हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा है सॉरी कौन सा था हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा था उत्तर सुधा वर्षन समाचार सुधा वर्षन हिंदी का पहला दैनिक समाचार पत्र था दोस्तों इस तरह के प्रशन अक्सर परिक्षाओं में पूछे जाते हैं अगला प्रशन सुधा वर्षन के संपादक कौन थे और ये कहां से प्रकासित होता था लुब that सुधा वर्षन्ट समाचार पत्र के संपादक कॉन थे और यह कहा से प्रकाशित होता था इसका उत्तर है सुधा वर्षन्ट के जो संपादक थे वह स्याम सुंदर सेन जी थे और यह कलकठ्ता से ही प्रकाशितじゃ जाता था अगला प्रशन भार्तेंदु जैसी रचना सैली तथा भासागत विशेशताओं के कारण किसे प्रति भार्तेंदु या द्वतिय चंद्र कहा जाता था भार्तेंदु जैसी रचना सैली तथा भासा गत्विसेश्ताओं के कारण किसे प्रति भार्तेंदु या द्वतिय चंद्र कहा जाता था इसका उत्तर है प्रताप नरायन मिश्रको प्रताप नरायन मिश्रको भार्तेंदु जैसी ही सैली तथा भासा गत्विसेश्ताओं के कारण प्रति भार्तेंदु या द्वतिय चंद्र भी कहा जाता था अगला प्रश्न संस्कृत तथा हिंदी के प्रचार प्रसार हे तु स्री वेंकटेश्वर समाचार पत्र का प्रकाशन कब वा कहां से किया गया हिंदी तथा संस्कृत के प्रचार प्रशार हे तु स्री वेंकटेश्वर समाचार पत्र का प्रकाशन कब वा कहां से किया गया तो दोस्तों वेंकटेश्वर समाचार पत्र का प्रकाशन बंबाई से किया गया था 1871 एसमी में हमारा अगला प्रश्ण 1938 में प्रकासित प्रगति सील विचार धारा का कौन सा ऐसा समाचार पत्र है जिसमें प्रगति वाद सब्द प्रयुक्त नहीं हुआ 1938 में प्रकासित प्रगति सील विचार धारा का कौन सा ऐसा समाचार पत्र है जिसमें प्रगति वाद सब्द प्रयुक्त नहीं हुआ प्रगति सील विचारधारा का होने के बाद भी उसमें प्रगति वाद सब्दुप्प नहीं प्रयोग हुआ था वो था रूपाब और उसके संपादक थे सुमित्रा नंदन पंत जी अगला प्रश्म सन 1954 में प्रकासित नई कविता पत्रिका के संपादक कौन थे तो इसका उत्तर है जगदीश गुप्त दोस्तों आप कमेंट में उत्तर लिख के बिल्कुल नहीं भेजते हैं उत्साह नहीं दिखाते हैं कैसे मतलब आप लोग सुनते हैं उत्तर लिख लिए करिए आपको खुद चेक हो जाएगा यहां पर कोई ऐसी बात नहीं कि गलत उत्तर हो जाएगा तो आपके परिक्षा में नंबर कर जाएंगे अपने आपको चेक करिए और कम से कम यह तो बताइए कि कि किसके प्रश्ण सही हो रहें ताकि प्रश्णों के इस तरका मुझे अंदाज लग सके और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक चरूर कर दिया करिए अगला प्रश्ण हिंदी समालोचना के सूत्रपात के लिए भारतेंद्र यूग की कौन सी पत्रिका उलेखनी है दोस्तों इस तरह के समाचार जो प्रश्ण होते हैं वो अक्सर पूछे जाते हैं यह घुमाने वाले प्रश्ण हैं हिंदी समालोचना के सूत्रपात के लिए भारतेंद्र यूग की कौन सी पत्रिका उलेखनी है इसका उत्तर है आनंद कादंबनी समालोचना के सूत्रपात के लिए जो पत्रिका उलेखनी है उसका नाम है आनंद कादंबनी पत्रिका के संपादक कौन थे तो दोस्तों आनंद कादंबनी पत्रिका के संपादक बद्री नरायन चौधरी प्रेम धन जी थे अगला प्रशन आलोचना नामक प्रसिद समीक्षा पत्रिका के संपादक कौन थे यहां पे जो मैंने अलग सब्द लगाया है समेक्षा पत्रिका इसको जरूर ध्यान दी जगा आलोचना नामक प्रशिद समेक्षा पत्रिका के संपादक कौन थे डॉक्टर नामवर सिंग आलोचना नामक प्रशिद जो समीच्छा पत्रिका थी उसके संपादा डॉक्टर नामवर सिंग थे अगला प्रश्ण भारतिय भासा परिशद कोलकता कोलकाता द्वारा प्रकासित पत्रिका है भारतिय भासा परिशद कोलकता द्वारा प्रकासित की जाती है अगला प्रश्ण भंग दूत नामक समाचार पत्र किसके द्वारा निकाला गया था दोस्तों यह उत्तर तुसायद आप सबको पता होगा बंगुदूत नामक समाचार पत्र किसके द्वारा निकाला गया था यह निकाला गया था राजा राम मुहन राय द्वारा बंगुदूत नामक जो समाचार पत्र था वो राजा राम मुहन राय द्वारा निकाला गया था दोस्तों उम्मीद करती हूं कि आपको आज के जो प्रश्णोतर थे ये पसंद आए होंगे आप लोग जो मेरी तथ्यों पर आधारी सीरीज चल रही है काव्य साथ की उसको देखें और साथ ही अगर ये कोश्चंस देखते जा रहे हैं तो ये समझें 10 से 15 कोश्चंस आपके देली त्यार हो जाते हैं डेटेल आप पढ़िए लेकिन डेटेल पढ़ने से कई बार कुछ चीजें फूर जाती हैं जो हमारे ध्यान में नहीं जाती है इस तरह के अगर हम सुनते हैं प्रश्ण तो वह हमें ध्यान बने रहते हैं ये हमारे लिए बहुत उप्योगी होते ह परिक्षाओं में तो दोस्तों उम्मीद करते हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लिजे ये नमस्कार